Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. आज हम इस वीडियो लेक्चर में एक नए चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, that is underwriting of shares. देखिए ये चैप्टर तो वैसे तो बहुत इजी है, बट आपको अगेन आपको इसके बेसिक फंडामेंटल आपको पता होना चाहिए, तब आपके क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो। So let's start with the all the basics, what is all about underwriting of shares. देखिए मान लीजिए कोई फर्म है एंड वो अपना बिजनेस को जो वो एक्सपेंड करना चाह रही है, तो वो क्या कर रही है company, that means company is basically going to convert, that is from firm to company जो है वो कन्वर्ट हो रही है, राइट। तो जब कंपनी में जब वो फर्म कन्वर्ट हो जाएगी, that means company को क्या करना होगा, अपने शेयर्स को लिस्ट करना होगा, अपने शेयर्स को लिस्ट करना होगा। और लिस्ट कैसे करेगी, with the help of IPO, that is initial public offer, right. अब देखिए अब कंपनी कौन है वो पब्लिक को पता होना चाहिए। सीधी से पता है, अगर मान लीजिए अगर आप किसी शेयर, अ, किसी कंपनी में अगर आप शेयर्स खरीदने जा रहे हो, देखिए शेयर्स खरीदना कोई आसान बात नहीं है, ठीक है। शेयर्स खरीदने मतलब पता क्या होता है, that means आप किसी, अ, किसी के बिजनेस में आप पैसा लगा रहे हो। मान लीजिए मैं आपके लिए टोटली, अ, अ, टोटली अननोन हूँ, मैं आपको बोलता हूँ मेरे, मैं कोई बिजनेस रन कर रहा हूँ, मैं बोलता हूँ कि आप मेरे बिजनेस में कुछ पैसा लगाओ और मैं आपको इसमें जो अपना बिजनेस में आपको प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपको जो है प्रॉफिट मिल जाएगा, राइट। तो क्या आप मेरे, अ, मेरे बिजनेस में पैसा लगाओगे? आप बोलोगे नहीं। क्यों सर? क्यों? कि मैंने अब तक आपको बताया ही नहीं कि मेरा बिजनेस क्या है, मेरा नेचर बिजनेस क्या है, मैं क्या करता हूँ, क्या मेरा बिजनेस जो मैंने, अ, जो है वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में है, क्या मेरा बिजनेस जो है वो सर्विस सेक्टर में है, मेरा बिजनेस का नेचर क्या है, मैंने आपको कुछ बताया नहीं है, हैं ना मैंने ये बताया कि मैं कितने टाइम से बिजनेस रन कर रहा हूँ। अब आंख बंद करके तो आप पैसा लगाओगे नहीं, ठीक है। तो ऐसे ही आप जो है किसी कंपनी जो शेयर्स खरीदे हो ना, तो शेयर्स खरीदने का मतलब है that is आप किसी बिजनेस के आप एक छोटे से पार्ट का एक ओनर बनने जा रहे हो, राइट। तो शेयर खरीदना आसान नहीं है। वो तो देखो जब हम, अ, सब्जेक्ट पढ़ते हैं that is investing stock market, तब वहाँ पर अच्छे से पढ़ते हो कि भी शेयर्स को पिकअप किस तरह के, तो मैं आपको यहाँ पर ये नहीं सिखा रहा कि शेयर्स को कैसे पिकअप करते हैं, राइट। तो यहाँ पर जब कंपनी जो है अपने शेयर लेके आती है in the form of initial public offer और आईपीओ, तो या तो वो कंपनी देखिए वेल नोन होगी, that means company जो, जो है वो पहले, अ, वेल रेप्यूटेड है, यानी कि बिजनेस ऑलरेडी, ऑलरेडी जो है वेल रेप्यूटेड है, ठीक है। तो कम यानी कि उस कंपनी के ऑलरेडी गुडविल है मार्केट में, मार्केट में उसकी जो ऑलरेडी गुडविल है। तो फिर अगर मान लीजिए मार्केट में उसकी गुडविल है तो क्या केस हो सकता है भाई, या तो उसके शेयर्स जो है फुल्ली सब्सक्राइब हो जाएंगे या हो सकता है ओवर सब्सक्राइब्ड हो जाए, राइट। एंड आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अच्छे से पढ़ा है कि how to deal, uh, in the cases of over subscription, refund करना होता है या फिर इसको प्रो राटा बेसिस भी किया जाता है, राइट, वो आपको अच्छे से पता है। खैर वो सब भी हम यहाँ पर नहीं पढ़ रहे।
राइट। देन दूसरा केस होता है कि कंपनी का बिजनेस जो है वो ऐसा है कि जो अब तक पब्लिक को पता ही नहीं है वो कौन है, पब्लिक को पता ही नहीं कि बिजनेस का नेचर क्या है, क्या काम करती है, कितना अब तक, कितना अब तक जो है कंपनी के पास रिजर्व पड़ा है, कितना जो है, अ, बिजनेस में अब तक जो है प्रॉफिट अर्न करा है, कुछ नहीं पता। तो उस केस में जो है यहाँ पर कंपनी के लिए एक रिस्क फैक्टर खड़ा हो जाता है। और वो रिस्क क्या होता है, that is under subscription. Sir under subscription मतलब आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अच्छे से पढ़ा है that as per companies act 2013 every company required to maintain, required to complete in minimum 90% of subscription of the issued capital, right? That means comp-, her company जो है 90% जो है मिनिमम सब्सक्रिप्शन रिक्वायरमेंट कंप्लीट करनी होगी, ये कंडीशन होती है। कब? जैसे मान लीजिए कि कंपनी ने जो है, अ, फर्स्ट अप्रैल 2022 को कंपनी ने एक आईपीओ लेके आए, राइट? तो कंपनी को जो है with in sixty days, with in sixty days company को जो है 90% सब्सक्रिप्शन कंप्लीट करनी होगी। सर ऐसा नहीं हो तो क्या होगा? तो फिर कंपनी के जो है एक्स्ट्रा 10 डेज और दिए जाएँगे। किसके लिए? कि मान लीजिए अगर मान लीजिए वो 90% सब्सक्रिप्शन वो कंप्लीट नहीं हो पाया तो फिर कंपनी की जो ये 10 दिन में जो है ये सारा पैसा जो है, जो है, अ, उन सब्सक्राइबर्स को या फिर जो शेयर जिसने शेयर्स खरीदे हैं उनको जो है 100% रिफंड करना होगा। और अगर मान लीजिए ये 70 डेज यानी कि टोटल 70 डेज के पीरियड में अगर मान लीजिए कंपनी फेल हो जाती है, कंपनी ने रिफंड नहीं कर पाया, तो फिर कंपनी को जो है 15% पर एनम के हिसाब से कंपनी को जो है वो इंटरेस्ट देना होगा उन सब्सक्राइबर्स को, राइट। तो ये कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा जो रिस्क खड़ा हो जाता है कि भी कंपनी अगर आईपीओ लेके आ रही है और कंपनी अगर वेल नोन नहीं है मार्केट में तो कंपनी के लिए रिस्क क्या होता है, that is called under subscription. और अंडर सब्सक्रिप्शन मीन दैट मीन्स कितना सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, एटलीस्ट 90%। नहीं हुआ तो फिर कंपनी को वो पैसा देना पड़ेगा। देखो कंपनी का तो वो पैसा देना देना पड़ेगा, लेकिन कंपनी के मार्केट में गुडविल और ख़राब हो जाएगी। क्यों? कंपनी को अपने आईपीओ वापस लेना पड़ेगा और विद रीज़न इनको एक स्टेट, स्टेटमेंट देनी होगी that they have fail to, uh, to fulfil the criteria of the minimum, minimum subscription, ठीक है। तो फिर जो कंपनी मार्केट में गुडविल खराब हो जाएगी। तो कंपनी अगर मान लीजिए इन फ्यूचर कभी भी आईपीओ लाएगी तो फिर भी पब्लिक के मन में एक डर रहेगा, पब्लिक के मन में भी, ऊपर से कंपनी के मन में भी कि कंपनी के क्या इस बार मिनिमम सब्सक्रिप्शन होंगे या नहीं होंगे, ठीक है। तो उस डर से, उस डर से हटने के लिए कंपनी क्या करती है, अगर कंपनी वेल नोन नहीं है तो कंपनी जो है एक प्रोफेशनल जो है वो हायर करती है। वो प्रोफेशनल कौन हो सकते हैं, मान लीजिए कोई जो है क-, कोई भी जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो सकता है, कोई बैंकिंग ही हो सकता है या म्यूचुअल फंड्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इन सबको मिलाकर जो वो बोला जाता है, क्या बोला जाता है, that is called underwriters, that is called underwriters. ये अंडरराइटर्स का काम क्या होता है? अंडरराइटर्स जो है कंपनी अगर के क-, वो कंपनी को पहले पूरा जो है एक ओवरव्यू करते हैं पूरा अच्छे से, मतलब जो है पूरा 360 डिग्री जो है कंपनी, अ, कंपनी का एनालाइज करती है कि कंपनी के मैनेजमेंट कौन है, इंटरनल भी, और कंपनी सारे जो है एक्सटर्नल फैक्टर्स को भी देखती है कि कंपनी के नेचर के हिसाब से कंपनी के आने वाले टाइम में जो है क्या प्रॉफिट होने वाला है, कंपनी ने अब तक कितना प्रॉफिट अर्न करा, कंपनी की मार्केट में गुडविल क्या है, तो वो मार्केटिंग एनालिसिस भी करती है, प्रोस्पेक्टस को अच्छे से पढ़ती है। कंपनी, अ, अंडरराइटर जो है सवाल पूछ सकती है कंपनी से कि भी अगर मान लीजिए उनके पूरे सब्सक्राइब हो गए तो फिर कंपनी जो इतने सारा कैश है क्या करेगी, कंपनी अगर एक्सपेंड कर रही है तो कहाँ एक्सपेंड करेगी, ठीक है, या कंपनी जो है, अ, अपने जो है सेल्स बढ़ाएगी तो कैसे बढ़ाएगी, कंपनी का आगे स्ट्रेटजी क्या है, तो वो पूरा राइट है अंडरराइटर्स को, राइट। तो अगर जब पूरा ओवरव्यू कर लेती है, पूरा रिव्यू कर लेती है, अ, अंडरराइटर्स, तो फिर उसके बाद अंडरराइटर्स जो है एक रिटर्न डॉक्यूमेंट में एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करती है कंपनी के साथ कि ठीक है, अगर मान लीजिए अगर आपके 90% सब्सक्रिप्शन नहीं हो पाए या कुछ भी केस है, ठीक है, तो जितने भी रिमेनिंग शेयर्स है वो कौन कौन पे करेगा, अंडरराइटर्स। यानी कि अंडरराइटर्स बोल रहे हैं कि हम अपने ही बलबूते पे, यानी कि कंपनी चाहे एनालाइज करे ना करे, हम आपको प्रॉमिस करते हैं कि हमारी वजह से पब्लिक जो है इतने सब्सक्राइबर करे करेगी करेगी। यानी अंडरराइटर्स अपने पॉकेट से इशू नहीं कर रहा है यहाँ पर, अंडरराइटर्स ये बोल रहा है कि हम आपके बिहाफ पे जो है मार्केटिंग स्ट्रेटेजी अपनाएंगे, यानी कि एडवर्टीजमेंट करेंगे आपके बिहाफ पे, हम आपके, हम आपके बिहाफ पे जो पब्लिक को जो है अवेयरनेस करेंगे, अवेयर, अवेयरनेस करेंगे कंपनी का आगे क्या है, कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है, कंपनी का प्रॉफिट इतना बढ़ेगा, ठीक है। तो जो काम कंपनी नहीं कर पाई थी वो सारे कौन करते हैं, अंडरराइटर्स। Because underwriters कौन है, अंडरराइटर्स देखिए जो वेल नोन होते हैं मार्केट में, वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, या तो वो हो सकता है कोई बैंकिंग सेक्टर में हो, कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, या कोई म्यूचुअल फंड की काफ़ी जो ए एम सीज होती हैं वो भी आजकल जो है ये काम करते हैं, अंडरराइटर्स काम करते हैं, ठीक है। तो फिर इस केस में जो है अंडरराइटर्स सारा काम करते हैं। सर क्या अंडरराइटर्स ऐसे ही काम कर लेंगे? नहीं नहीं, अंडरराइटर्स ऐसे क्यों काम करेंगे? अंडरराइटर्स बेसिकली चार्ज करते हैं, दैट इज कॉल्ड कमीशन। क्या चार्ज करते हैं? कमीशन। फ्री में तो वो काम करेंगे नहीं। अब कमीशन जो है इनका जो है दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है इनका 5% और एक होता है सर 2.5%। 5% होता है इक्विटी शेयर्स के लिए, इक्विटी या फिर प्रेफरेंस शेयर्स के लिए भी होता है।
लेकिन ढाई परसेंट होता है डिबेंचर्स के लिए। हाई रिस्क है तो high high commission, less risk है तो लेस कमीशन, बस सीधी सी बात है, राइट। तो आई गेस अब आपको समझ आएगा कि, कि अंडरराइटर्स कौन होते हैं and what is the overall concept of the underwriting. That means underwriters क्या बोलते हैं कि हम आपके शेयर्स जो हैं इतने मिनिमम हम कराएँगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, हम आपकी कंपनी को अच्छे से पहचान गए, आपकी कंपनी में ग्रोथ अच्छी है, ठीक है, बस एक ही कमी है कि पब्लिक में अवेयरनेस आपकी आपकी कंपनी की कम है, तो अवेयरनेस का काम हम खुद कर लेंगे, आप बस हमें कमीशन दीजिए, ठीक है। और अगर मान लीजिए अब पब्लिक नहीं कर पाई तो फिर हम भी ये करेंगे, यानी कि वो यानी कि वो अंडरराइटर से अपने ही बोल रहे हैं कि हम भी ये कर लेंगे, यानी कि अंडरराइटर्स को ही वो शेयर्स लेने पड़ेंगे। सर सर हमें पूरे चैप्टर का बेसिक तो समझ आ गया, लेकिन हमें ये समझना है कि पूरे चैप्टर में हमें करना क्या है। बस सीधी सी बात है, चैप्टर का नाम क्या है, that is underwriting of shares, यानी सारा खेल सिर्फ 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 अंडरराइटर्स के ऊपर है। तो हम देखेंगे यहाँ पर कि अगर अंडरराइटर्स के ऊपर जो टोटल कितनी लायबिलिटी होगी। मान लीजिए अगर अंडरराइटर्स ने प्रॉमिस किया कि भाई मैं जो है पचास हज़ार शेयर जो है मेरे ऊपर है, या तो मैं या तो मैं अपने ही अपने अपने बिहाफ पे जो है, आपके बिहाफ पे जो है आपकी मतलब कंपनी की गुडविल मार्केट में बढ़ाऊंगा, अवेयरनेस बढ़ाऊंगा, नहीं है तो पचास हज़ार शेयर तो मेरी तरफ से आएंगे। या फिर अंडरराइटर्स के हो सकता है कोई कोई रिलेटिव्स हो, कोई फ्रेंड सर्कल में हो, तो वो अपने फ्रेंड सर्कल को बोल देंगे कि भाई जाओ इस कंपनी के शेयर खरीदो। भाई वो अंडरराइटर्स के अपने मार्केट में गुडविल, तो हम अंडरराइटर्स अपने ही जो है ऑन ऑन पे करेगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए अंडरराइटर्स ऐसा नहीं कर पाया, ठीक है, तो फिर मान लीजिए पचास हज़ार के उन्होंने शर्त बोली थी, प्रॉमिस करा था कि मैं पचास हज़ार शेयर्स मैं मेरी तरफ से आएंगे, नहीं आ पाए, मान लीजिए तीस हज़ार रुपये बाकी बीस हज़ार नहीं है, तो फिर बीस हज़ार कौन लेके आएगा, वो अंडरराइटर्स लेके आएगा, राइट। तो हमें पूरे चैप्टर में बस ये पढ़ना है, हमें ये कैलकुलेट करना है what is the liability of the underwriter, यानी कि लाइब अंडरराइटर्स के ऊपर कितने नंबर ऑफ शेयर्स की जो है लायबिलिटी है, राइट। चलिए अब इसको हम एक जो है क्वेश्चन नंबर वन के साथ अच्छे समझते हैं ताकि पूरा चैप्टर आपको अच्छे से समझ आए। चलिए now read question number one. E F Limited incorporated on 1st of April 2019 issued a prospectus of inviting applications of 5 lakh equity shares of rupees 10 each. The whole issue was fully underwritten by A, B, C and D as follows. That means क्या बोल रहे थे कि कंपनी जो है प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग पाँच लाख शेयर जो है मार्केट में उतार रही है, ठीक है, और फुल्ली जो है अंडर यानी कि फुल्ली के फुल, यानी कि पाँच लाख पाँच लाख की जिम्मेदारी, पाँच लाख पाँच लाख की शेयर की जिम्मेदारी किसके ऊपर दे दी, अंडरराइटर्स के ऊपर दे दी। अब यहाँ पर जो अंडरराइटर्स एक नहीं, यहाँ पर चार बंदे हैं, यानी कि चारों मिलकर जो है यहाँ पर प्रॉमिस कर रहे हैं कंपनी को कि जो है आपके फुल्ली सब्सक्राइब हम लेके आएंगे पूरे पाँच लाख शेयर्स, राइट। तो कैसे कैसे लेके आ रहे हैं, ए बोल रहा है कि मैं दो लाख शेयर्स की जिम्मेदारी मेरी, बी बोल रहा है डेढ़ लाख शेयर्स की जिम्मेदारी मेरी, सी बोल रहा है एक लाख की जिम्मेदारी मेरी, डी बोल रहा है पचास शेयर्स की जिम्मेदारी मेरी, राइट। टोटल हो गए पाँच लाख।
इसके बाद लिखा हुआ है कि एप्लीकेशंस आई साढ़े चार लाख, भाई थे कितने कंपनी के इशू कितने के थे, पाँच लाख, पाँच लाख में से साढ़े चार शेयर आए, जिसमें से मार्क्ड एप्लीकेशंस कितने हैं, दैट इज़ ए का इतना, बी का इतना, सी का इतना, टेन थाउजेंड का इतना। सर ये मार्क्ड एप्लीकेशंस क्या है, ये तो समझा ही आपने। देखिए मार्क्ड एप्लीकेशंस का मतलब क्या है, पहले आप ध्यान से यहाँ पर देखिए, इंपॉर्टेंट आपका। मार्क्ड का मतलब जैसे मान लीजिए यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिए, इसी क्वेश्चन में देखिए, कंपनी ने पाँच लाख शेयर्स मार्केट में उतारे, राइट, और सब्सक्राइब कितने हुए, साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख, राइट। केस कौन सा ये fully underwritten. Fully underwritten का मतलब क्या है यहाँ पर कि यहाँ पर अंडर राइटर्स ने पूरी जिम्मेदारी ली, यानी कि पाँच लाख पाँच लाख शेयर की जिम्मेदारी किसके ऊपर है, सिर्फ अंडर राइटर के ऊपर है, राइट। बट आए कितने, साढ़े चार लाख। अब साढ़े चार में से भाई अंडर राइटर्स कितने कितने लेके आए वो देखना होगा, ठीक है। तो अंडर राइटर्स कितने लेके आए, ए कितने लेके आए दो लाख बीस हज़ार, बी कितने लेके आए नब्बे हज़ार, सी कितने लेके आए एक लाख दस हज़ार, डी कितने लेके आया दस हज़ार। इसी को हम बोलते हैं that is called marked applications. Marked मतलब क्या होता है, देखो जैसे होता क्या है, कंपनी जब जो है अंडर राइटर्स के ऊपर जिम्मेदारी डालती है तो कंपनी बोलती है कि हमें भी पता होना चाहिए कि जितने सब्सक्राइबर आए हमें तो पता चली कि कौन सा अंडर राइटर कितने कितने शेयर्स लेकर आया, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है कि एक स्टैंप दिया जाता है अंडर राइटर्स को कि आप मोहर लगाओ, ठीक है। दैट मीन्स जिस शेयर्स में जिस अंडर राइटर की मोहर होगी तो दैट मीन्स वो एप्लीकेशन को मार्क्ड हो जाएगी, इसको बोलते हैं मार्क्ड एप्लीकेशंस, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि चार बंदे हैं, ठीक है, मान लीजिए ये स्टैम्प दे दिए तो उस पर लिखा होगा मान लीजिए ए, फिर उसके बाद यहाँ लिखा होगा स्टैम्प लिखा होगा, लिखा होगा बी, यानी कि ये शेयर आया ए की वजह से, ये शेयर आया बी की वजह से, तभी तो पता चलेगा। तो ये पता कैसे चला, यानी कि दो लाख बीस हज़ार शेयर्स ए कैसे लाया, दैट मीन्स ये स्टैम्प काउंट करे तो पता चला कि ए की वजह से दो लाख बीस हज़ार के शेयर्स आए, और बी की वजह से कितने हैं नब्बे हज़ार, सी की वजह से एक लाख दस हज़ार, डी की वजह से कितने हैं पचास हज़ार शेयर, सॉरी दस हज़ार शेयर्स, राइट। तो उसको क्या बोलते हैं मार्क्ड एप्लीकेशंस, ठीक है। टोटल कीजिए देखिए इन सबका कितना आएगा, देखिए साढ़े चार लाख है, कितना हो गया देखिए दो लाख और दो लाख दस हज़ार, दो लाख तीस हज़ार, यानी कि अच्छा सॉरी साढ़े चार में से जो है दो लाख तीस हज़ार कौन लेके आया है, ये कौन, ये क्या है मार्क्ड एप्लीकेशन, क्यों, क्योंकि अंडर राइटर्स लेके आए हैं सर, लेकिन आए तो सर साढ़े चार लाख हैं, तो बाकी एक मिनट मैं दोबारा काउंट कर लूँ, सॉरी ये चार लाख तीस हज़ार होंगे, ये कितने होंगे, ये होंगे चार लाख तीस हज़ार। जस्ट अ मिनट, ये होंगे साढ़े चार चार लाख तीस हज़ार। आए कितने? साढ़े चार लाख, तो यानी कि बीस हज़ार और को और कौन लाया? वो कौन लाया? कंपनी लाई। तो उसको क्या बोलेंगे? यानी कि इन पे कोई मार्क नहीं था, लेकिन बीस हज़ार एप्लीकेशन तो आई ना, वो कंपनी खुद ही लेके आई है। वो कंपनी जो है, कंपनी ने अपनी मार्केटिंग कंपनी ऐसे हाथ हाथ पे हाथ थोड़ा लेके बैठेगी, तो उसके बाद बोलेंगे हम अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। देखिए मैं फिर से बोल रहा हूँ, what is the difference between the marked applications and the unmarked applications. ठीक है, देखिए कंपनी के ओवरऑल जो है, कंपनी ने प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग पाँच लाख शेयर इशू किए, लेकिन कंपनी के पास एप्लीकेशन शेयर कितने आई? साढ़े चार लाख। साढ़े चार लाख में से हमें देखना है कि जो अंडर राइटर्स ने अपनी जिम्मेदारी ली थी पाँच लाख की, लेकिन आए साढ़े चार लाख, तो कंपनी को पता होना चाहिए ना कि भाई जो है साढ़े चार लाख में से जो है कौन कौन सा अंडर राइटर कितने कितने शेयर लेके आया। ठीक है, तो जो अंडर राइटर्स अपने बलबूते पे लेके आएगा उसको बोलेंगे हम मार्क्ड एप्लीकेशंस, राइट। तो जैसा हमें पता चला कि ए कितने लेके आया, दो लाख बीस हज़ार, सी कितने, बी कितने लेके लेके आया, नब्बे हज़ार, सी कितने लेके आया, एक लाख दस हज़ार, डी कितने लेके आया, दस हज़ार। ठीक है, तो इनको क्या बोलेंगे हम, मार्क्ड एप्लीकेशंस। और इनका सबका टोटल कितना है, that is four lakh thirty thousand. Subscriber कितने थे, four lakh fifty thousand shares के। एप्लीकेशंस जो है आई due to only due to the underwriters कितने हैं, फोर थर्टी। तो रिमेनिंग शेयर्स कैसे आए, कंपनी भी, कंपनी ने भी तो अपना कुछ ना कुछ देखिए यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूशन दिया होगा, तो कंपनी की वजह से बीस हज़ार शेयर्स आए। तो जो कंपनी की वजह से बीस हज़ार शेयर है ना, उनको बोलते हैं हम अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। अनमार्क्ड क्यों? क्योंकि वो किसी की अंडरराइटर्स पे तो आई नहीं है, ठीक है, तो वो अनमार्क्ड है, तो जो, जो भी अनमार्क्ड शेयर्स है वो सिर्फ कंपनी के बलबूते पे हैं, राइट। अब हमें निकालना है the find out the liability of the individuals, right. I guess आपको क्वेश्चन समझ आया होगा। तो देखिए अब हम एक सॉल्यूशन देखेंगे यहाँ पर। सॉल्यूशन देखिए, देखिए साढ़े चार एप्लीकेशन जो यहाँ पर क्या हुई है, रिसीव्ड हुई, रिसीव्ड हुई है, ठीक है। अब साढ़े चार में से हमें पता चला कि भी ए कितने लेके आया, दो लाख बीस हज़ार, बी कितने लेके आया, नब्बे हज़ार, सी कितने लेके आया, एक लाख दस हज़ार, डी कितने लेके आया, दस हज़ार, ठीक है। तो इन सबको यानी कि ए बी सी डी इन सबको क्या बोलेंगे हम, मार्क्ड एप्लीकेशंस। सबका टोटल कितना होगा, चार लाख तीस हज़ार, तो बाकी कितने बच गए, बीस हज़ार, तो वो क्या हो गए, अनमार्क्ड, राइट। तो देखिए अब हम निकालने जा रहे हैं that is statement showing the liability of underwriters. तो यहाँ पर कॉलम बनाएंगे, देखिए ए बी सी डी। सबसे पहले मैं लिखा that is gross liability. Sir ये ग्रॉस लायबिलिटी आपने लिखा कैसे, ये तो आपने समझाया नहीं। देखिए यहाँ पर देखो, यहाँ पे क्या लिखा था, ये देखिए यहाँ पे भाई ए, ए ने कितनी जिम्मेदारी ली थी, दो लाख शेयर की ली थी। बी ने कितने ली थी, डेढ़ लाख शेयर्स की। सी ने कितनी ली थी, एक लाख शेयर्स की। और डी ने कितनी ली थी, पचास हज़ार शेयर्स की जो जिम्मेदारी ली थी। तो दैट मीन्स ग्रॉस लायबिलिटी कितनी होगी, वो यही होगी।
दो लाख, डेढ़ लाख, एक लाख और पचास हज़ार, ये होगी ग्रोस लायबिलिटी। अब इसके बाद हर एक अंडर राइटर्स की वजह से शेयर्स कितने हैं वो हम लिखते हैं in the form of marked applications. ठीक है, तो ए की वजह से कितने हैं दो लाख बीस हज़ार, बी की वजह से नब्बे हज़ार, सी की वजह से एक लाख दस हज़ार, डी की वजह से दस हज़ार। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए अगर मैं आपको देखिए ये जो टोटल है इन सब का, ध्यान से देखिए ये टोटल है, ये टोटल कितना होगा इसका पाँच लाख, इसका टोटल कितना होगा that is four point three lakh. यानी कि देखा जाए तो कंपनी के पास अभी भी जो है सत्तर हज़ार शेयर्स की कमी है। सत्तर हज़ार की शेयर्स की, सर सत्तर हज़ार कैसा है, बीस हज़ार की शेयर्स की, बीस हज़ार शेयर तो कंपनी लेके आ गई, तो पचास के तो यस वेरी गुड, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम कहने जा रहे हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट मैंने क्या लिखी है, लायबिलिटी ऑफ अंडरराइटर्स। अगर मान लीजिए, ध्यान सुनना, अगर मान लीजिए मैं पूरा टोटल सत्तर हज़ार के लेके चलता हूँ, मैं बोलूँगा सत्तर हज़ार शेयर्स अंडरराइटर्स को देने अब, ठीक है, और वो अंडरराइटर्स मान लीजिए दे भी दिए, तो इस कंपनी के पास तो ज़्यादा शेयर्स आ जाएंगे। क्यों? कंपनी की वजह से आए बीस हज़ार, कंपनी की वजह से बीस हज़ार शेयर्स आ भी तो गई, तो इसका मतलब क्या होगा कि ये बीस हज़ार शेयर्स भी यहाँ पर अंडरराइटर्स में बांटने पड़ेंगे, यानी कि इनको भी बेनिफिट देना पड़ेगा। I repeat, मैं फिर से भी करता हूँ, ध्यान से कि मैं ऊपर लिख के बताता हूँ आपको। मैं यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ लिख देता हूँ। देखिए कंपनी ने जो है देखिए पाँच लाख शेयर्स की इनविटेशन दिया था, कंपनी के पास आए कितने, साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख आए, यानी कि कंपनी के पास जो है पचास हज़ार की कमी पड़ गई, यानी कि देखा जाए तो पचास हज़ार ही लाने हैं, ठीक है, क्योंकि अंडरराइटर्स ने तो पूरे पाँच लाख शेयर्स की जिम्मेदारी ली थी ना, तो कंपनी देखेगी पचास हज़ार जो है कौन सा अंडरराइटर लेके आएगा, हमें वो देखना है बेसिकली कि कंपनी के पास तो पचास शेयर्स की कमी है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, कंपनी के पास आए साढ़े चार लाख, ठीक है, और अंडरराइटर्स लेके आए चार लाख तीस हज़ार, यानी कि बीस हज़ार कौन लेके आए, कंपनी लेके आ गई, कंपनी लेके आ गई यहाँ पर, राइट। तो इसका मतलब जो है अंडरराइटर्स के अब ऊपर जिम्मेदारी कितनी होगी, सिर्फ पचास हज़ार की तो होगी, बीस हज़ार थोड़े से, बीस हज़ार तो कंपनी लेके आ गई ना। देखिए दोनों मिलके तो काम करेंगे यहाँ पर, ये थोड़ा ना कि भाई ज़बरदस्ती बोलेंगे नहीं भाई कंपनी भी अपनी जिम्मे अपनी जेब से लेकर आई है तो भाई यहाँ पर अंडरराइटर्स को पचास हज़ार शेयर तो शेयर तो देख लेगी, बीस हज़ार और लेने पड़ेंगे, ऐसा तो है नहीं। तो फिर तो फिर ओवर सब्सक्राइब हो जाएंगे और उसका तो हमने केस पढ़ा ही नहीं, मतलब हमारे अ, क्या नाम है आपके यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, that is under writers ने उसे फुल्ली शेयर्स के बोला था, भाई पाँच लाख शेयर इशू किए तो पाँच लाख से ज़्यादा के थोड़ा ना कोई शर्त लगा देगा, सिर्फ पाँच लाख शेयर तक तो शर्त लगाएगा कि हाँ भाई चलो हम भी जिम्मेदारी लेते हैं ये अ, कि पाँच लाख शेयर हम लेके आएंगे, राइट।
तो यहाँ पर देखिए अब, तो यहाँ पर जो अनमार्क्ड एप्लीकेशन यानी कि अनमार्क्ड एप्लीकेशन कितने हैं यहाँ पर, बीस हज़ार। वो बीस हज़ार शेयर किसमें बांटेंगे यहाँ पर, इस रेशियो में। सर ये रेशियो कैसा आई, ये रेशियो आई है एज पर ग्रॉस लायबिलिटी। यहाँ पर देखिए दो लाख, डेढ़ लाख, एक लाख, पचास हज़ार, इनकी जो रेशियो कितनी बनेगी, four is to three is to two is to one, right. और इनका, इनको जो है यहाँ पर जो है इस रेशियो में आ, आ, जो है यहाँ पर बढ़ जाएगा किसमें, अंडर राइटर्स में। तो कितना हो गया, आठ हज़ार, छः हज़ार, चार हज़ार और दो हज़ार। तो बैलेंस कितना रह गया, देखिए नेगेटिव हो गया अट्ठाईस हज़ार, चौवन हज़ार, चौदह हज़ार नेगेटिव, अड़तीस हज़ार। आगे सब आपको जो यहाँ तक समझ आ गया होगा, राइट। अब यहाँ पर, यहाँ पर देखिए कुछ बैलेंस आप देखते हो नेगेटिव, सर ये नेगेटिव है या तो कुछ इनका कुछ करेंगे नहीं, करेंगे क्यों नहीं करेंगे। देखिए नेगेटिव है, लेकिन पहले इस नेगेटिव स्टेटमेंट को ध्यान से देखो कि बता क्या जा रहा है। देखिए ग्रॉस लायबिलिटी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ए ने कितना प्रॉमिस किया था कि मेरी तरफ से जो है दो लाख शेयर कंपनी के पास आएंगे ही आएंगे, लेकिन आए कितने उसकी तरफ से, दो लाख बीस हज़ार ज़्यादा आ गए, ऊपर से आठ हज़ार का और उसको बेनिफिट मिल गया। तो इसका मतलब जो है उसके, उसकी वजह से जो है अट्ठाईस हज़ार शेयर्स ज़्यादा आ गए। फिर अगर बी की बात करें, बी ने प्रॉमिस करा था डेढ़ लाख का, उसकी तरफ से आए कितने, नब्बे हज़ार। फिर उसको छः हज़ार का और बेनिफिट मिल गया, तो उसके ओवरऑल बैलेंस कितना रहेगा, चौवन हज़ार। लेकिन चौवन हज़ार शेयर्स अभी उसकी तरफ से आने बाकी हैं, ठीक है। फिर ऐसी सी का देखिए नेगेटिव है फोर्टीन थाउजेंड का, फिर डी का प्लस में eight eight thirty eight thousand का। सो जहाँ जहाँ पर थर्टी एट नेगेटिव, इसका मतलब क्या है यहाँ पर, यानी इन्होंने ओवर सब्सक्राइब किया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो लिमिटेड शेयर्स ही हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो ए और सी जो ज़्यादा शेयर लेकर आगे, अब इनका जो सरप्लस है वो बी और डी में ट्रांसफ़र हो जाएगा, बी और डी में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब इसमें एक सवाल होता है किसकी किस रेशियो में होगा। यहाँ पर देखिए यहाँ से ए का शेयर कितना है यहाँ पर फोर थ्री टू वन, ये ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया। तो इसका मतलब आपको ए और सी का हटाना है, तो बस ए और सी का शेयर हटा दो, तो बच का कितना रह गया, देखो ए का हटा दो और क्या नाम है सी का हटा दो, तो रेशियो कितनी बन गई, three is to one, three is to one. इसका टोटल कर लो, अट्ठाईस हज़ार प्लस चौदह हज़ार कितना हो गया आपका, फोर्टी टू थाउजेंड। अब फोर्टी टू थाउजेंड जो है आप three is to ratio one में बांट दीजिए, यानी कि बी के हिस्से में कितना आएगा इकतीस पाँच सौ और डी के हिस्से में कितना आएगा दस पाँच सौ, ठीक है। और इनके में तो पूरा अट्ठाईस हज़ार और चौदह हज़ार निकल ही जाएगा। तो नेट लायबिलिटी अब कितनी रहेगी, यानी कि ए जो है कंपनी को और कितने शेयर ला कर देगा, जीरो नील। बी कितने लेकर देगा बाईस पाँच सौ और डी कितने ले देगा सत्ताईस पाँच सौ। आप देख सकते हो इन दोनों का टोटल कितना आ रहा है पचास हज़ार। और देखो हमने ये तो पढ़ा था, हमने अभी यही पढ़ा था ना, ये देखिए ये पचास हज़ार, तो ये पचास हज़ार शेयर कौन लेके आएगा, बी और डी लेके आएंगे दोनों मिलके। बी कितने लाएगा बाईस पाँच सौ और डी कितने लाएगा सत्ताईस पाँच सौ। This is the net liability of shares, right. चलिए अब आप बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ।
देखिए Underwriting of shares easy है, no doubt, but you have to, uh, see the questions very carefully. That means क्या गिवन है आपको, क्या निकालना है, किस तरीके से निकालना है, वो भी आपको स्टेटमेंट बताएगी। तो स्टेटमेंट आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है। क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा हुआ है, Ridhan limited came up with the issue 90 lakh equity shares of rupees 10 each at rupees 15। क्या मतलब हुआ यहाँ पर ये, इसका क्या मतलब हुआ, प्रीमियम। फेस वैल्यू कितनी है 10, कंपनी कितने में इशू कर रही है 15 रुपये, तो 5 रुपये का क्या हो गया यहाँ पर premium. Then A B and C took underwriting of the entire issue in the ratio of three to two, यानी जो नाइन नब्बे लाख के शेयर इशू करने हैं उसकी पूरी जिम्मेदारी, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने ली है, अंडरराइटर्स ने। कौन अंडरराइटर यहाँ पर, ए बी एंड सी। और ए बी एंड सी बोल रहे हैं यहाँ पर कि हम जिम्मेदारी ले रहे हैं, अ, किस रेशियो में, three two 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 one में, राइट। यहाँ पर three two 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 one होगा, सॉरी। ये एप्लीकेशन कितनी रिसीव हुई है, 81 lakh shares out of 90 lakh. Marked application यानी कि कौन कितने कितने शेयर लगाया है, ए की वजह से शेयर कितना है 24 लाख, बी की वजह से कितना है 21 लाख, सी की वजह से कितना है 18 लाख, राइट। टोटल यहाँ पर ये हो गया है आपका, that means forty five, forty five plus eighteen that is sixty three, यानी कि 63 लाख शेयर्स जो हैं वो कौन लेके आया है, अंडरराइटर्स। शेयर्स कितने आए थे 81 लाख, यानी कि 17 लाख शेयर्स कौन ले, किसकी वजह से आए, कंपनी की वजह से आए, राइट। अब यहाँ पर जो है अंडरराइटर्स को कमीशन दिया जा रहा है एट द रेट 5%। हमें निकालना है compute the liability of each underwriters as regard the number of shares to be taken up and then pass journal entries. अब इस क्वेश्चन में देखेंगे कि जर्नल एंट्री को कैसे पास कर दिया जाता है, राइट। चलिए सोल्यूशन देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2। देखिए एप्लीकेशन कितनी रिसीव हुई है आउट ऑफ 90 लाख 81 लाख। ए की वजह से कितना है 24, बी की वजह से 21, सी की वजह से 18, राइट। यानी बाकी कितने रह गए अनमार्क्ड, 18 लाख क्या हुए अनमार्क्ड। तो देखिए आप क्वेश्चन देखिए, computation of liability of underwriters, gross liability कितनी कितनी थी, 45 लाख, 30 लाख एंड 15 लाख। सर ये आपने कैसे निकाला, ये मैंने निकाला three is to two is to ratio में, यानी कि जो आई थी 90 लाख का, 90 लाख जो ग्रोस लायबिलिटी होगी यानी कि 90 लाख पे ही जो बोला था अंडरराइटर्स ने क्या बोला था, क्या बोला था कि एंटायर, अ, जो है अंडरराइट करने का उन्होंने प्रॉमिस किया था पूरे 90 लाख का। तो 90 लाख को three two two one में डिवाइड कर दिया मैंने।
इसके बाद आते हैं मार्क्ड। मार्क्ड मीन्स कौन कौन सा अंडरराइटर्स अपने शेयर्स लिखा है, चौबीस लाख ये लिखा है, इक्कीस लाख ये, अठारह लाख ये, ठीक है। बाकी कितने रह गए रिमेनिंग, अठारह लाख अनमार्क्ड, और उसको हम बांट देंगे three two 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 one ratio में, तो ये नब-, नौ लाख, छः लाख, तीन लाख। बैलेंस कितना रह गया, बारह लाख, तीन लाख एंड छः लाख नेगेटिव। अब यानी कि सी जो है वो ज़्यादा लेके आ गया, तो सी का जो बेनिफिट है वो ए और बी में ट्रांसफर हो जाएगा in the ratio of three two two. सीधी सी बात है, तीन साठ यहाँ, दो चालीस यहाँ, यानी कि लाइबिलिटी नेट लाइबिलिटी कितनी हुई ए की आठ लाख चालीस हज़ार, बी की कितनी हुई साठ हज़ार, राइट। सर टोटल कितना हो गया नब्बे लाख। आप देख सकते हो भाई नब-, नब्बे लाख टोटल जो है इशू किए थे, आए कितने यहाँ पर एटी वन लाख, यानी कि नौ लाख की शेयर्स की कमी थी ना, तो वो हमें देखना था कि वो कौन लेके आएगा। तो हमें क्या पता चला अब कि वो ए और बी लेके आएँगे, यानी ए लेके आएगा आठ लाख चालीस हज़ार शेयर्स के अकॉर्डिंग एंड बी कितने लेके आएगा साठ हज़ार के अकॉर्डिंग, राइट। चलिए अब देखते हैं इसकी जनरल एंट्रीज। पहला है bank account debit to equity share capital, ठीक है। सो ऑब्वियसली तो पैसा आया है बैंक के पास है। देखिए यहाँ पर शेयर्स कितने कितने आ रहे हैं, ध्यान से देखिए टोटल कितने रिसीव हुए, एट्टी वन लाख हुए ना, एट्टी वन लाख हुए, और उसकी वैल्यू कितनी है इंक्लूडिंग प्रीमियम दैट इज फिफ्टीन, तो eighty one lakh multi fifteen amount कितना हो गया आपका, that is twelve crore fifteen lakh. उसके बाद एंट्री क्या होगी, A, A is capital account, B is capital account, equity share application and allotment to equity share capital to securities premium, ठीक है। यहाँ पर देखिए ए ने, ए की लाइबिलिटी कितनी है आठ लाख चालीस हज़ार, तो आठ लाख चालीस हज़ार multiply by the, uh, issue price, then B कितने लेकर आ रहा था साठ हज़ार share multiply by the issue price, then ये तो आए, ये आए कंपनी की वजह से, सॉरी टोटल कितने आए थे ये, अ, एट्टी वन लाख। देखिए नौ लाख की एंट्री तो ये होगी, ठीक है, और एट्टी वन की लाख की एंट्री हो जाएगी आपकी, ठीक है, तो कितना होगा ये बारह करोड़ पंद्रह लाख रुपए। तो इक्विटी शेयर कितना हो गया यहाँ पर ये नब्बे लाख के हिसाब से जो है नब्बे लाख इंटू में पाँच, अ, सॉरी दस और नब्बे लाख इंटू में, अ, पाँच यानी कि साढ़े चार लाख कितना हुआ सिक्योरिटीज प्रीमियम, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पर फ्री में तो काम करेंगे नहीं भी, सारे के सारे जो हैं अब अंडर क्या मिलेगा अंडर, अ, फाइव परसेंट कमीशन, ठीक है। तो एंट्री क्या हो जाएगी यहाँ पर लाइबिलिटी क्रिएट बनेगी, underwriters, underwriters to, uh, sorry, uh, underwriting commission to all the underwriters, ठीक है। तो बस ये मैंने एंट्री कर दी आपकी। अमाउंट देखिए यहाँ पर भाई, यहाँ पर अंडरराइटर्स जो कमीशन मिलेगा वो पूरा पूरा ग्रोस लाइबिलिटी मिलेगा पैंतालीस लाख में। सर अगर मान लीजिए अंडरराइटर्स जो है यानी कि ए यहाँ पर मान लीजिए चालीस लाख शेयर लेके जाए तो फिर तब भी यहाँ पर आपको पूरी पूरी पैंतालीस लाख भी दी जाएगी। क्यों?
क्योंकि यहाँ पर जो है अंडर राइटर्स जो है के बीच में जो है शेयर्स और कंपनी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट जो डील साइन हुई थी, ठीक है, वो पैंतालीस लाख शेयर्स के अकॉर्डिंग, यानी जितना उसका शेयर था, रेशो था उसके अकॉर्डिंग कितना था, पैंतालीस लाख रुपए। तो पैंतालीस लाख शेयर्स की जिम्मेदारी किसकी थी, ए की थी, चाहे वो लाया है हो या ना लाया हो, चाहे वो ज़्यादा लेके आया हो चाहे कम लेके आया हो, लेकिन वो तो पूरा पूरा कमीशन लेके ही मानेगा। तो पंद्रह पैंतालीस lakh multiply by the issue price that is fifteen multiply by the five percent, ऐसे फिर बी का, ऐसे फिर डी का। तो ये इनके ऊपर जो कंपनी के ऊपर ये लाइबिलिटी अब ये क्रिएट हो गई, ये लाइबिलिटी क्रिएट हो गई। इसके बाद भाई ए और बी सी को जो है क्या लाना था, आ, क्या नाम है, ए बी एंड सी को जो पेमेंट करनी है अंडर के फॉर्म में, तो कंपनी देखेंगे नेट अमाउंट पे करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर कंपनी को कितना पे करना है, ए को thirty three lakh seventy five thousand, और ए को लाने कितने थे, एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए। तो यहाँ पर जो है उल्टा कंप उल्टा जो है यहाँ पर कंपनी को, सॉरी यहाँ पर जो है उल्टा जो है ए जो है वो आ, क्या नाम है, आ, पैसे लेके आएगा, कितने, एक करोड़ छब्बीस लाख माइनस तैंतीस लाख पचहत्तर हज़ार, यानी ए जो है कंपनी को इतनी पेमेंट करेगा, राइट। बी को देखो जाना जैसे बी को पेमेंट कितनी करनी है, अंडर राइटर्स को बाईस लाख पचास हज़ार, ठीक है, लेकिन बी को पहले पैसे देने कितने, कंपनी को कितने देने थे, नौ लाख रुपए। तो यहाँ पर जो है नेट लाइबिलिटी यहाँ पर किसके ऊपर बन रही है, कंपनी के ऊपर, तो कंपनी पे करेगी। तो बीस कैपिटल कितना हो गया, यानी कि बाईस लाख पचास हज़ार माइनस नौ लाख कितना हो गया, तेरह लाख पचास हज़ार। ऐसे सी का बन जाएगा, तो टोटल पेमेंट कर देंगे यहाँ पर कंपनी कितनी, बाईस लाख पचास हज़ार, that's it, right. So this is the all about. ये अभी मैंने फर्स्ट वीडियो लेक्चर में बहुत बेसिक स्टार्ट किया है कि what is all about underwriting and इसके एग्जांपल किस तरह करते हैं, राइट। सो अब हम जैसे जैसे जो है यहाँ पर आपके वीडियो लेक्चर्स अपलोड होंगे, क्वेश्चन थोड़े कॉम्प्लिकेट हो जाएंगे। So it's better to understand each and every concept very carefully. So students, I hope you have understood very well. Thank you.